आज का जो हमारा टॉपिक है that is helping up अभी helping up का tense में क्या रूल है यह देखते हैं इससे पहले हमें यह बताना चाहिए कि helping up होती है वो कितनी तरह के होती है उसके types कितनी होती है तो वो दो तरह के होती है कौन-कॉन से एक होती है primary helping work and the second is models जो models है अपने सुनोगा आपको पताओ कौन-कौन से है can, could, may, might, might, will, shall, would, use, do, need, dear, etc यह हम discuss करेंगे वर्ब के chapter में तो जो आज का हमारा topic है that is primary auxiliary verb अब इसका क्या role है tense में यह हमने देखने है अब इसका किस नोनिम और है या तो इसको कहलो primary auxiliary verb या इसको कह सकते है primary helping of जो auxiliary verb आ इसका मतलब का होता है providing additional support अब यह support किसको करेंगी अच्छा नाम के इसका helping of helping of का मतलब के किसी ना किसी को help करेंगी तो उसे को support करेंगी यह किसको support कर रहे है main verb को support कर रहे है तो इसी वज़ए से हमने इसको नाम देदिया और अगर आपको याद हो हमने फिर सेकंड लेसन में किया था इनको टेंस बनने के लिए यूज किया जाता है जैसे मैंने यहां पर चार्ट बनाया देखिए यह क्या हमारी helping verbs हैं अचा है यह verbs लिए अब इनको हुने यूज कर लिया जब यह tense बनाएंगी तब यह कैसे यूज़ होंगी गयंत एजह है बना प्लस जैसे बीक के एंजांपल दू इंजा मर प्लस रोब की आई एंजी फॉँर्प कॉंटिनीयूस हो स्वास्फ पलसके लिए फॉप प्लसके तर्ट पर्फट्ट हो गया अच्छा अर्टू प्लस वब की फिर्स्वार्ट फॉंट्र इलिए प्लसके फॉर्म तो यह प्लसके बु क्या भिणा थे हैं लेकिन यही व्रक की फोल एज अ में वोग कर सकती हैं जब यह में की दरेंगि तब इसले क्या काम करेंगे है चलि यागे देखते अब जैसे में एक संटेंस लिखा मैं सнес宮 राइट न अब हमें बता चल गया कि I am teaching यह कौन सा tense है present continuous tense है अच्छा यहां पर जो am है यह helping वर्भ है मेन वर्भ है क्योंकि किसको help कर रही है main work को help कर रही है tense create करने में अच्छा अब यहां पर देखिए जब यह वाला tense कौन सा है present continuous tense इतनी बात लिए होगी अब next sentence में लिखा I am a teacher हमने कौन सी वर्भ यूज कई बी की फॉर्म यूज की अच्छा बी की फॉर्म कौन पर देख लेते हैं यहां पर देख लेते हैं बी की फॉर्म बी की फॉर्म इस एम आर वाज वर बीन और बीन अब यहां पर जो राए यहां पर जो एम है किसको делать पर रहा था यह खून और लेकिन नेच्छ वाले सेंटेंस में पॉस है यह नहीं तो जो सर्वेंट वो खुदी क्या बन गया बॉस बन गया इस सेंटेंस में अगर यह किसी को हैल्प नहीं कर रहा तो इंग्लिश में कोई ऐसा सेंटेंस नहीं जिसमें में वर्ब नहीं हो तो जहां पर जो एम है यह खुदी किसका काम कर रहा ह में वर्प का काम कर रहा है सर इतनी बाशन हमाजा है तो जो helping वब उसको helping वब इसी वज़े से बूला गया क्योंकि यो किसी में वर्प की help कर रहा हूँ लेकिन इस sentence में second sentence में कोई में वर्प है यह नहीं कोई दूसरी action वाली वर्प ही नहीं इसी वज़े से जो M है helping up है ये खुदी किसका काम करना start कर देता है मेन वर्ब का काम करना start कर देता है अच्छा कर मैं बहुत हूँ ये क्यों मेन वर्ब है तो इस sentence का इस sentence का tense कौन सा हुआ कौन से tense हुआ, verb की कौन सी form है present की form है, first form है इसी वज़े से इसका tense क्या हो गया present indefinite tense अच्छा, उपरोले sentence में अगर हम बात करें तो हम तो action की बात कर रहे थे कोई इंसान बढ़ा रहा है, जैसे मैंने का मैं आपको भी बढ़ा रहा हूँ, तो action हो रहा है नीचे वाले sentence में क्या कोई action हो रहा है नहीं हो रहा, बी की form जब as a main verb काम करती है तो हम उस sentence के subject की state की बात करते है तब यहाँ पर किसकी बात कर रहे है, I की state की बात कर रहे है उसकी state के एक वो teacher है तो यहाँ पर किसकी बात हो रही है sir, state की जैसे मैंने बूल दिया, I am busy अब यहाँ पर busy एक adjective है, वह एक verb तो है नहीं तो इसी वज़े से हैं खुदी यहाँ पर क्या बनगी, main verb बनगी अगर B की form main verb है तो हम subject की state की बात कर रहे है मेरी state के है, कि मैं क्या हूँ, busy हूँ, she is beautiful, beautiful एक adjective है main verb तो है नहीं, अब main verb यहाँ पर कौन से बनगी, is बनगी, तो इस अगर main verb है तो subject की state की बात कर रहे है, she की state क्या है, कि वो क्या है, beautiful है इतनी बात समझ आई, तो मैं बताता है, यह present indefinite है, यह भी present indefinite है और यह भी कहा है, present indefinite, क्योंकि यहाँ पर be की first form हमें यूज कर रहे है अच्छा, अब बनाके चलते है, यह मेरी present की state है, जो हमने बात की, यह present की state है similarly, अगर मैं जो past की state refer करनी होगी, तो मैं क्या रिख दूँगा, I was a student अब यहाँ पर जो was है, यह भी कहा है, main verb है, यह कॉन से tense होगा, past indefinite tense इतनी बात क्लियर होई, यह present की state होगी, यह past की state होगी similarly, future की state को refer करना होगी, तो कैसे लिखेंगे, जैसे मैंने यहाँ पर sentence लिखा I blank a business tycoon, अब मैंने यह बोलना है, कि मैं future में business tycoon बनूँगा, अब यह future में business tycoon बनूँगा, अगर आपको याद हो, future एक ऐसा point होता है, जहाँ पर हम prediction करते हैं, कि वो काम हो सकता है, उसकी भुविश्मानी है, उस भुविश्मानी को refer करने के लिए, मैं model यूज करना परता सकता है, इसको देखते हैं, उसका D option लिखा हुए है, अच्छा है, यहाँ पर shell के बाद कौन सी form यूज कि यहाँ पता है, कि model के बाद verb की base form यूज करते है, base का मतलब basic form जो dictionary में exist करती है, लेकिन यह तो dried form है, इसी बचाए से D option भी गलत हो गया, तो जो हमारा option है, वो option कौ की state होगी, future की state होगी, और यह कैसा sentence होगया, कैसा tense हुआ, future indefinite tense, आई बात समझ, अब आगे चलते है, next है, I hope आपको B की form का समझ आ गया हो, B की form का मतलब कहा है, जब वो helping up होगी, तो वो continuous tense बलाएगी, जब वो main verb का का काम करेगी, तो वो state को refer करेगी, subject की state, अब यहाँ हैस की बात कर रहेते हैं, यहाँ पर देखिए, he has code 50 run so far, so far का मतलब होते है, until low, अभी तक, ठीक है, अब यहाँ पर main verb conscious code है, तो हैस क्या होगी, helping up होगी, तो मैं बता चल गया, has plus verb की third form की तो एकॉंसा tense हो गया, present perfect tense, मैं बार बार कहा हुआ हूँ, sir, आपको हिंदी में convert न यहाँ पर जो has है, इसके बाद verb की कोई form तो है, नहीं कोई action तो लिखा नहीं हुआ, तो जो has है, यह खुद ही किसका काम कर रही है, mean verb का काम कर रही है, अगर यह mean verb का का काम कर रही है, तो यह verb की first form है, अगर यह verb की first form है, तो यहाँ पर एकॉंसा tense हो गया, present indefinite tense, आई बा कि हम क्या चीज़ एक्स्प्रियन करना चाहते हैं यह हम कहना चाहते हैं जैसे कि मैं सिंटेंस लिखता हूं नीचे देखिए he owns a car, owns का car का मतलब क्या है कि उसका possession है उसकी ownership है यह car किसको belong गरती है he को belong गरती है तो same meaning ही he has a car का है जब has have as a mean verb का गरती है तो वो क्या दिखाते हैं हमें possession दिखाते हैं has का मतलब owns कहा सकते हैं या फिर possess कहा सकते हैं possession का मतलब जो चीज आप जिस चीज पर आपका अधिखार है तो जब चाहिए लिखो he owns a car, he possesses a car, he has a car तिनों का क्या meaning है same meaning है तो यह कौन सा टेंस वह प्रेजंट इंडेफिने टेंस यह भी present इंडेफिने टेंस यह भी present इंडेफिने टेंस अब आगे चलते हैं अगर मुझे अब मैंने यहाँ पर लिख दिया he on a car, he had a car, अब यह पास्ट का टेंस हो गया, तो यह कौन सा टेंस हो गया, पास्ट इंडेफिने टेंस, अच्छा हमें यह कैसे बता चलेगा कि यह वर्ब की second form है, यह third form है, वर्ब की third form से पहले हमेशा कोई ना कोई helping verb होनी चाहिए, वर सब्लेक्ट की immediately बात कुछ लिखा हो, तो हमेशन कोन सी form होगी बब की second form, तो मैं बता चलेए, बब की second form अगर बब की second form है, तो इसी बचेंस होगा, future, indefinite tense, और यह future का possession हो गया, आगे चलते हैं, अब बात करते हैं, do की, जैसे मैं लिखा, she knows me, तो इसे indefinite tense हो गया, ठीक है, यह एक affirmative sentence है, लेकिन हमने do does यहाँ पर use क्यों नहीं किया, क्योंकि हमें do does को जूरुत करने की जूरुत तब बढ़ती है, जब यहां तो हम negative sentence बनाएं, या फिर हम interrogative sentence बनाएं, जैसे मैंने लिखा, she does not know me, यह does क्यों हो गया, no क्यों हो गया, mean verb हो गया, अच्छा, अब आगे देखते हैं, does she know me, does यहाँ पर क्या हो गया, helping up हो गया, तो जो do does है, यह कौनसे tense बनाता है, indefinite tense बनाता है, do does हम negative और interrogative sentences में ही use करते हैं, और do does के बाद हमेशा कौनसी वर्ब हम यूरुत की base form, इतनी बात आई समस, अब नीचे एक sentence in their free time, इस sentence में जो एक वर्ब लिखिया, वो कौनसी वर्ब है, do वर्ब है, क्या यह इसके बाद कोई और वर्ब लिखिया, जिसको यह help कर रही है, नहीं कर रही है, तो कोई और वर्ब नहीं है, जिसको यह support कर रही है, तो यह खुद ही क्या हो गई, main verb हो गई, अगर यह दिखाती है, action दिखाती है, आज आगे चलते हैं, she did all the work without any help, यह past action हो गया, यह past indefinite tense हो गया, next चलते है, she will do it later in the evening, do as a main verb हो गई, तो यह भी किसको रही है, action को, तो यह कौन से tense हो गया, future indefinite tense, जब do as a main verb काम करती है, तो यह action को भी रही करती है, किसी doing को ही रही करती है, आपको समझा होगा, अब आगे चलते हैं, अब देखिए, जैसे हमने यहाँ पर start किया था, हम पता सकती है, जो be है, have है, do है, यह primary helping verb है, यह primary auxiliary verb है, यह helping verbs हैं, लेकिन as a main verb का काम भी कर सकती है, जब be as a helping verb का काम करेगी, तो ओक है, इसका काम करेगी, continuous tense मनाएगी, लेकिन ज काम करेगी, तो वो क्या दिखाएगी, possession या फिर, ownership, जैसे I have a car, I have a phone, third है do, जब do है, helping अप काम करेगी, तो वो कौन सा tense मनाएगी, indefinite tense, लेकिन जब वो as a main verb काम करेगी, तो वो क्या रही present करेगी, action को, right, अब इसके basis पे कुछ examples कर लेते हैं, आपको tense identify करना है, right, जैसे ह स्टेट बता रहा है, past indefinite tense, right, she will be late today, main verb कान सी होगी, B होगी, will लगा हुए, तो future की स्टेट होगी, future indefinite tense, what are you doing these days, अब यहाँ पर जो R है, यह मेन वर नहीं, जो do है, यह क्या है, main verb है, do main verb है, ठीक, ing form में है, तो यह कौन सा tense हो गया, present continuous tense, right, अब आगे चलते हैं, she has done her study well, जो done है, यह ऐसा main verb हो गया, जब ऐसा main verb हो गया, तो यह किसका काम कर रहा है, main verb है, has a plus verb की third form, तो यह कौन सा structure हो गया, present perfect tense, female will not do it for me, यह do के main verb है, will shall plus verb की first form, कौन सा tense हो गया, future indefinite tense, I do not have, I do not have time for Facebook, right, अब यहाँ पर जो main verb है, वो have है, do है, main verb कान सी है, है, have, ठीक है, right और जो do है, यह helping verb है, ठीक है, जो have main verb है, वो की first form है, तो यह कौन सा tense हो गया, present indefinite tense, और यह position को refer कर रहा है, negative structure में, मेरा had some money, past का position हो गया, past indefinite tense, they are kind, उनकी state बता रहा है, B की form as a main verb काम कर रही है, तो यह कौन सा tense हो गया, present indefinite tense, ठीक है, तो आज के लिए है, इतना ही, I hope आपको मेरे lecture बसंदा है होगा, thank you